Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Canada America की सरहद पर पाबंदियों में तौसी, अमरीकी कांग्रेस मैन का बॉर्डर दोबारा खोलने के मंसूबे पर जोर। कनाडा अमेरिका बॉर्डर गुज़िश्ता मार्च से गैर ज़रूरी सफ़र के लिए बंद है। ओंटेरियो प्रीमियर ऑफिस के स्टाफ मेंबर में कोरोना वायरस की तशख़ीस, प्रीमियर डग फोर्ड आइसोलेशन में चले गए। आइसोलेशन के दौरान अपने फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। ओंटेरियो में पुलिस का शहरियों को रोकने से इनकार, लिबरल पार्टी का फोर्ड हुकूमत से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा। हुकूमत का वैक्सीनेशन मज़ीद तेज़ करने पर जोर। कनाडा भर में कोरोना के वार तेज़ी से जारी हैं। मरीजों की मजमूई तादाद ग्यारह लाख उनतालीस हज़ार तैंतालीस तक जा पहुँची। हलाकतें तेईस हज़ार छः सौ सड़सठ हो गईं। कोरोना वायरस से दुनिया में नौ लाख से ज़ायद नए केसेस रिपोर्ट। कोरोना वायरस से एक दिन में चौदह हज़ार से ज़ायद अमवात। मरीजों और अमवात में मुसलसल इजाफा जारी है। सुशांत सिंह की ज़िंदगी पर बनने वाली फिल्म पर पाबंदी का मुतालबा, अदाकार के वालिद ने दरख्वास्त दायर कर दी। अदालत ने फिल्म साज को तलब कर लिया। गुलकारा सनम मारवी पर तशद्दुद और अगवा की कोशिश, साबिक शौहर हामिद अली और उनके साथियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिया। थाना इस्लामपुरा में एफ आई आर दर्ज कर ली गई। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली, ना स्टिकी, ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
कनाडा अमेरिका की सरहद पर पाबंदियों में तौसी की गई है, जबकि अमरीकी कांग्रेस मैन ने उसे दोबारा खोलने के मंसूबे पर जोर दिया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा अमेरिका की सरहद पर पाबंदियों में तौसी की गई है, जबकि अमरीकी कांग्रेस मैन ने इसे दोबारा खोलने के मंसूबे पर जोर दिया है। सरहदों को 21 मई तक गैर ज़रूरी कारोबारों के लिए बंद रखा जाएगा। Public safety minister Bill Blair ने ट्वीट के जरिए पाबंदियों में तौसी की तस्दीक भी की है। उन्होंने कहा कि हम कैनेडियन शहरियों को कोविड नाइन्टीन से महफूज रखने के लिए दस्तियाब सेहत आमा के बेहतरीन मशवरों पर अपने फैसलों की बुनियाद रखेंगे। कनाडा अमरीका का सरहदी मुआहिदा जो पिछले साल मार्च के बाद से जारी है, ऐसे बेशतर मुसाफिरों के दाखिले पर पाबंदी आयद करता है जो कनाडा के शहरी नहीं हैं, मुस्तकिल रिहायशी हैं या ज़रूरी वजूहात की बिना पर अमरीका से दाखिल होने वाले लोग नहीं हैं। ज़्यादातर अफराद जो मुल्क में दाखिल होते हैं उनकी आमद के बाद चौदह दिन के लिए उन्हें करंटीना में रहना पड़ता है। दूसरी जानिब से अमरीका के एक कांग्रेसमैन दोनों ममालिक की सरहद को खोलने पर जोर दे रहे हैं। उनका कहना है कि बॉर्डर के दोनों जानिब बसने वाले ख़ानदान आपस में टूट गए हैं। हमें कनाडा अमरीका बॉर्डर को खोलने के लिए मंसूबे की ज़रूरत है।
ओंटारियो के प्रीमियर डग फोर्ड स्टाफ मेंबर का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आने पर आइसोलेशन में चले गए। उनके दफ्तर की जानिब से कहा गया है कि फोर्ड का टेस्ट नेगेटिव आया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
ऑन्टेरियो के प्रीमियर डग फोर्ड स्टाफ मेंबर का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आने पर आइसोलेशन में चले गए। उनके दफ्तर की जानिब से कहा गया है कि डग फोर्ड का टेस्ट नेगेटिव आया है। प्रीमियर डग फोर्ड कोरोना का शिकार होने वाले मेंबर से करीबी राब्ते में थे। इस स्टाफ मेंबर ने पीर के रोज़ डग फोर्ड से मुलाकात की थी और मंगल के रोज़ अलामात ज़ाहिर होने के बाद उनका टेस्ट पॉजिटिव आया था। डग फोर्ड की तर्जुमान का कहना था कि अमले के रुकन में कोरोना की तशख़ीस के बाद फोर्ड ने वायरस के फैलाव के पेश नज़र जल्द अज जल्द असेंबली से निकलने का फैसला किया। डग फोर्ड की thousand dollar PC party fund raiser को मुअत्तल कर दिया गया है और मुतासरा शख्स से करीबी रवाबित में आने वालों को भी आइसोलेशन में भेजा जाएगा। डग फोर्ड की तर्जुमान का कहना है कि हम टोरंटो पब्लिक हेल्थ की जानिब से मज़ीद एहतियाती तदाबीर का इंतज़ार कर रहे हैं और प्रीमियर और स्टाफ उन पर अमल दरामद करेगा। उनकी जानिब से कहा गया है कि प्रीमियर आइसोलेशन में रहते हुए ही हुकूमती उमूर सर अंजाम देंगे। वाज़ेह है कि 9 अप्रैल को डग फोर्ड ने टोरंटो में आस्ट्राजेनेका वैक्सीन लगवाई थी।
ओंटारियो के पुलिस डिपार्टमेंट ने ऐलान किया है कि वो सूबाई हुकूमत का शहरियों को रोक कर उनका नाम पता पूछने का इख्तियार इस्तेमाल नहीं करेंगे। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
टोरंटो और पील रीजन में जहां भी पाँच से ज़्यादा अफराद में कोरोना वायरस की तशख़ीस हुई, वहां कारोबार को बंद कर दिया जाएगा। ऑन्टेरियो के पुलिस डिपार्टमेंट ने ऐलान किया है कि वो सूबाई हुकूमत का शहरियों को रोक कर उनका नाम पता पूछने का इख्तियार इस्तेमाल नहीं करेंगे। ऑन्टेरियो का सूबा, जो कनाडा का सबसे पुरहजूम सूबा है, के पुलिस एहलकारों का कहना है कि इस सरकारी हुक्म में बहुत सी कबाहतें मौजूद हैं जिनसे निमटना मुश्किल काम है। अगर पुलिस शहरियों को रोककर उनके नाम पता पूछेगी तो लामुहाला आगे चलकर उसमें नस्ली और मुतासिबाना इकदामात का पहलू भी शामिल हो जाएगा, जो पुलिस के लिए ख़तरनाक है। लिबरल पार्टी के मेंबरान असेंबली ने फोर्ड हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो मुस्ताफ़ी हो जाए। ये मुतालबा लिबरल पार्टी के एम पी ए की जानिब से उस वक्त पेश किया गया जब फोर्ड हुकूमत की जानिब से जारी शहरियों के नाम पते चेक करने के हुक्म पर पुलिस ने उनका हुक्म मानने से इनकार कर दिया। इन अहकामात के बाद शहर में बाज़ मकामात पर एहतजाज भी हुआ था, लेकिन फोर्ड हुकूमत की जानिब से अभी इस बारे में कोई बयान सामने नहीं आया है। दूसरी जानिब सूबे में हुकूमत वैक्सीनेशन के अमल को मज़ीद तेज़ करने के लिए इकदामात कर रही है। सूबे में 24 घंटे तक वैक्सीन सेंटर्स खुले रहेंगे, जहां 20 से 40 साल की उम्र के ज़ायद अफराद को जो शदीद मुतासरा इलाकों में रहते हैं उन्हें वैक्सीन दी जाएगी।
ओंटारियो में कोरोना के बढ़ते हुए केसेस और अस्पतालों में कम होती हुई सहूलियात के पेश नज़र फील्ड अस्पताल कायम करके मरीज़ों को उनमें मुंतकिल किया जा रहा है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना के वार तेज़ी से जारी हैं। कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद ग्यारह लाख उनतालीस हज़ार तैंतालीस तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतें तेईस हज़ार छः सौ सड़सठ हो गईं, जबकि दस लाख उन्नीस हज़ार सात सौ उन्नासी अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद चार लाख चौबीस हज़ार नौ सौ ग्यारह तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद सात हज़ार सात सौ पैंतीस है। ऑन्टेरियो में कोरोना के बढ़ते हुए केसेस और अस्पतालों में कम होती सहूलियात के पेश नज़र फील्ड अस्पताल कायम करके मरीजों को उनमें मुंतकिल किया जा रहा है। टोरंटो में कायम किया जाने वाला नया फील्ड अस्पताल नए मरीजों को लेने के लिए बिल्कुल तैयार है, जबकि इससे कबल सनी ब्रॉक में एक फील्ड अस्पताल में अब तक सैकड़ों मरीजों का इलाज भी किया जा चुका है और ये सिलसिला अभी जारी है। जीटीए में अस्पताल भरना शुरू हो गए और मरीजों को हॉट स्पॉट और दीगर मकामात से इन अस्पतालों में मुंतकिली ज़रूरी हो गई है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं, जहां कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद तीन लाख उनतालीस हज़ार एक सौ अस्सी है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद दस हज़ार आठ सौ सोलह तक पहुँच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में एक लाख तिहत्तर हज़ार पाँच सौ इकतीस अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि दो हज़ार तैंतालीस अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद एक लाख से तजावुज़ कर गई, जहां एक लाख बीस हज़ार आठ सौ नवासी अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक हज़ार पाँच सौ अड़तीस है।
आलमी वबा कोरोना वायरस के सबब दुनिया में चौदह करोड़ पैंतीस लाख बयालीस हज़ार से ज़ायद अफराद मुतासिर और तीस लाख सत्तावन हज़ार पाँच सौ इकतालीस अफराद हलाक हो चुके हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
आलमी वबा कोरोना वायरस के सबब दुनिया में चौदह करोड़ पैंतीस लाख बयालीस हज़ार से ज़ायद अफराद मुतासिर और तीस लाख सत्तावन हज़ार पाँच सौ इकतालीस अफराद हलाक हो चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना से सेहतयाब होने वालों की तादाद बारह करोड़ अठारह लाख से ज़ायद और फ़आल केसेस की तादाद एक करोड़ पिचासी लाख से ज़ायद है। अमरीका में कोरोना से मरने वालों की कुल तादाद पाँच लाख बयासी हज़ार चार सौ छप्पन तक पहुँच गई है, जबकि तीन करोड़ पच्चीस लाख छत्तीस हज़ार से ज़ायद मुतासिर हैं। भारत में कोरोना से मुतासिर अफराद की तादाद एक करोड़ छप्पन लाख नौ हज़ार से ज़ायद है और एक लाख बयासी हज़ार पाँच सौ सत्तर अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। तुर्की में कोरोना वायरस से अमवात छत्तीस हज़ार छः सौ तेरह तक जा पहुँची हैं, जबकि कोरोना वायरस के केसेस तैंतालीस लाख चौरासी हज़ार छः सौ चौबीस हो चुके हैं। इटली में कोरोना वायरस से कुल अमवात की तादाद एक लाख सत्रह हज़ार छः सौ तैंतीस हो गई, जबकि इसके कुल केसेस अड़तीस लाख इक्यानवे हज़ार तिरसठ हो गए। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में बयालीसवें नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात छः हज़ार आठ सौ छियालीस रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में इसके मरीजों की तादाद चार लाख सात हज़ार दस तक जा पहुंची है।
दिल्ली की अदालत ने आनजहानी अदाकार सुशांत सिंह राजपूत की ज़िंदगी पर फिल्म बनाने वाले प्रोड्यूसर को तलबी का नोटिस जारी कर दिया। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
दिल्ली की अदालत ने आंजहानी अदाकार सुशांत सिंह राजपूत की ज़िंदगी पर फिल्म बनाने वाले प्रोड्यूसर को तलबी का नोटिस जारी कर दिया। जज मनोज कुमार ओहरी ने फिल्म साज आर्या बब्बर को 24 मई को अदालत तलब कर लिया है। अदालत ने ये नोटिस सुशांत सिंह राजपूत के वालिद कृष्णा किशोर सिंह की दरख्वास्त पर जारी किए हैं। उन्होंने अपने बेटे की ज़िंदगी पर बनने वाली फिल्म पर पाबंदी के लिए दिल्ली हाई कोर्ट में केस दायर कर दिया है। अदालत में दायर मुकदमे में आंजहानी अदाकार के वालिद ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि उनके बेटे की ज़िंदगी पर बनने वाली फिल्म में फिल्मसाज मौके से फ़ायदा उठाते हुए दर पर्दा हासिल मौके को कैश करने की कोशिश कर रहे हैं। मुद्दई का कहना है कि खेल, फिल्म्स, वेब सीरीज, किताबों और इंटरव्यूज़ में मेरे ख़ानदान और बेटे की साख को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। कृष्णा किशोर ने दर्ज बाला फिल्म के फिल्मसाज पर सुशांत सिंह की साख को नुकसान पहुंचाने, दिमागी दबाव और हैरेसमेंट पर दो करोड़ रुपए हर्जाने का दावा भी किया है। केस में दावा किया गया है कि इस नौइयत की किसी वेब सीरीज, किताब या किसी और मवाद को शाया या नशर किया गया तो ये मुतवफ़ी और मुतासरीन के हक को नुकसान पहुँचाने के मुतरादिफ होगा। जबकि आंजहानी अदाकार के नाम, तस्वीर का गलत इस्तेमाल, मज़हका खेज़ तस्वीर, डायलॉग की अदायगी भी शख्सी हुकूक की खिलाफ वर्जी समझी जाएगी। याद रहे कि भारतीय फिल्म साज आर्या बब्बर ने गुज़िश्ता साल अगस्त में आंजहानी अदाकार की ज़िंदगी पर फिल्म बनाने का ऐलान किया था। फिल्म की अक्स बंदी मुकम्मल हो चुकी है और रवां साल जून में इसे रिलीज़ किया जाना है। केस की समाअत चौबीस मई को दिल्ली हाई कोर्ट में होगी।
लाहौर में गुलकारा सनम मारवी ने अपने ऊपर तशद्दुद और अगवा की कोशिश का मुकदमा दर्ज करवा दिया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
लाहौर में गुलकारा सनम मारवी ने अपने ऊपर तशद्दुद और अगवा की कोशिश का मुकदमा दर्ज करवा दिया। पुलिस का कहना है कि सनम मारवी ने थाना इस्लामपुरा में साबिक शौहर हामिद अली और उनके साथियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया। पुलिस के मुताबिक एफ I R थाना इस्लामपुरा में दर्ज कर ली गई है। सनम मारवी ने कहा कि साबिक शौहर ने मुझ पर तशद्दुद किया और अपने भाई के साथ मिलकर अगवा की कोशिश की।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.